राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको लेकर के आई हूँ कटे हुए करेले की रेसिपी। पहले मैंने आपको आ, करेले भरकर बनाना बताए थे और आज मैं आपको बताऊंगी करेले काट करके बनाना। हम काट करके करेले किस तरीके से बना सकते हैं। इसके लिए देखिए मैंने कम से कम छः सात करेले लिए हैं मैंने। आधा के जी करेले लिए हैं और एक आम लिया है मैंने। करेले अच्छे से धुल लिए हैं और मैंने साफ़ कर लिए थे। उसके बाद में थोड़ी देर ये रख दिए थे, जो थोड़ा बहुत पानी है वो रह जाए, उसके बाद में साफ़ कर लिए थे। और ये जो उसकी पूंछ सी दिख रही है ना, और ये थोड़ा आगे पीछे का ये काटने के बाद में है ना, हम करेला को इस तरीके से काट देंगे, जिस तरीके से मैंने परात में काट, कट करे हुए हैं ना, इस तरीके से हम सभी करेले काट देंगे। और इन्हें काटने के बाद में इसमें नमक मिला करके करेलों में हम इसे रख देंगे धूप में। और नमक अच्छे से मिला देंगे क्योंकि जो करेलों में कड़वापन होता है ना नमक मिलाने से, वो निकल जाता है। और धूप में रख देते हैं ना तो बिल्कुल करेले हमारे कड़वे नहीं बनते हैं, चाहे वो भरे हुए बनाएँ हम और चाहे हम कटे हुए बनाएँ। तो इसलिए मैंने देखिए सभी करेले इस तरीके से छोटे छोटे पीस कर लिए हैं और इसमें ना नमक मिला करके अच्छे से नमक मिला दूँगी और मैं इन्हें धूप में रख दूँगी। ये वाले करेले भी ना बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना ये वाले करेले भी। और देखिए मैंने अच्छे से नमक मिला दिया है, अब हम रखेंगे इन्हें धूप में। ये देखिए हमने करेले रख दिए हैं धूप में। धूप ज़्यादा नहीं थी, हल्की फुल्की थी, फिर भी मैंने इन्हें धूप लगाई थी। और धूप में, जब धूप में करेले हो गए थे ना, रख दिए थे तो देखिए इस तरीके से सॉफ्ट हो जाते हैं। जब हमने नमक मिलाया था तो करेले हमारे टाइट थे ना, और धूप में रखने के बाद में एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। यहाँ पर मैंने लिया देखिए आम लिया है और चार प्याज लिए हैं। आप छोटी हैं तो आप कम से कम छः सात ले सकते हैं। मेरी जो ये प्याज है बड़ी बड़ी हैं, इसलिए मैंने चार प्याज ली हुई हैं। और देखिए इस तरीके से जो मैं ना इन प्याज़ों को अच्छे से छील करके और ये जो इस तरीके से पीस है ना ये रखे हुए हैं प्लेट में, ऐसे ही मैं सभी पीस कर लूँगी। और इसी तरीके से आम, जो आम रखा हुआ है वो भी कट कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर हमारे सभी प्याज़ें कट गए हैं और आम भी कट कर लिया है मैंने। और तो देखिए इस तरीके से हम सभी प्याज़ें हमें कट करनी है और आम को भी हम साथ में कट कर लेंगे। और यही मैंने कर लिया है ना, साफ़ पानी से वॉश कर लिए थे, धुल दिए थे अच्छे से, दो तीन बार पानी में निकाल दिए थे, जिससे कि इसमें जो नमक है वो ना रहे और कड़वापन भी निकल जाए। यही मैंने देखी सरसों का तेल लिया हुआ है, कढ़ाई में सरसों का तेल लिया हुआ है। जब तेल हो जाएगा तो मैं इसमें सौंफ डालूँगी। इसमें भी देखिए हमें सेम उसी सामान की ज़रूरत पड़ती है जिसमें हमने आ, जो भरकर बनाए थे ना उसी सामान की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए यहाँ ना मैंने थोड़ा सा पहले सौंफ डाल के देखी थी कि तेल हुआ है नहीं हुआ, तो तेल हमारा हो गया है। तो देखिए यहीं ना मैंने इसमें डाली है सौंफ, सौंफ डाल दूँगी कम से कम मैं इसमें दो चम्मच सौंफ डालूँगी। एक चम्मच डाल दी है, एक चम्मच ये रही।
उसके बाद में है ना, मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक। नमक इसलिए डालती हूँ कि आ, हमारा जो तेल होता है ना, कहीं कच्चा नहीं रह जाए और स्मेल नहीं आए, तो इसलिए हम इसमें नमक डालते हैं कि हमारा तेल कच्चा नहीं रहे और कच्चे तेल की स्मेल नहीं आए, इस वजह से हमें नमक डालते हैं। हमारा तेल अच्छे से हो गया था। और तो इसके बाद में मैंने डाली थी इसमें प्याज प्याज डाल दी है, सभी प्याज़ें डाल दूँगी इसी तरीके से। और जब प्याज़ें चला दूँगी ना, थोड़ी सी चलाऊँगी प्याज़ों को, आ, मतलब उसमें आप ये तेल है इसमें ना एक तरीके से बिल्कुल डूब जाएगी, इस तरीके से चला दूँगी। और बस इसी में फिर मैं डाल दूँगी, थोड़ी देर से ढक के रख दूँगी। और फिर है ना ये थोड़ा कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा ना, फिर मैं इसमें डालूँगी आम जो मैंने काटा है। तो देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब मैंने इसमें ना डाल दी है आम। हमें प्याज का कलर ना नॉर्मल ही रखना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है प्याज को, क्योंकि प्याज ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा ना तो वो जो है ना काला काला हो जाएगा और कड़वापन आ जाएगा, इस वजह से। तो देखिए यहाँ मैंने दोबारा से ढक करके रख दिए थे करेले, सॉरी करेले नहीं, प्याज को। और यहीं देखिए मैंने साथ में आम डाल दिया था ना जब, तो आम भी देखिए एक तरीके से इसमें घुल गया है, इसीलिए मैं साथ में आम डालती हूँ कि एकदम मसाले में मिक्स हो जाता है ना, तो हमें बाद में ऊपर से डालने की ज़रूरत नहीं रहती है, इस वजह से। तो इसमें मैं डालूँगी सबसे पहले नमक, नमक डाल दूँगी अपने नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। उसके बाद में मैं डालूँगी इसमें धनिया पाउडर, क्योंकि मसाले में वही इसमें डालती हूँ जो हम अपने घर में यूज करते हैं। यही मैंने आधा चम्मच लिया है हल्दी, क्योंकि करेलों के लिए आ, मसाले थोड़े आ, अच्छे चाहिए, तीखे भी चाहिए। और मेरी ये वाली मिर्च जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि तीखी वाली नहीं है ये, तो मिर्ची मैंने इसमें थोड़ी ज़्यादा ली है, एक चम्मच भर के डाली थी मैंने इसमें मिर्ची जो है लाल मिर्ची पाउडर। उसके बाद में मैंने देखिए इसमें जो सौंफ रखी है ना, पिसी हुई सौंफ रखी रहती है, जो मैं अचार में भी यूज करती हूँ और मतलब करेले वगैरह में यूज करती हूँ। तो मेरे पास ना इसमें सौंफ रखी हुई थी तो मैंने सौंफ डाली। मैं करेलों में अधिकतर मैं सौंफ यूज करती हूँ मैं, तो मैं ना पीस करके रख लेती हूँ। और देखिए यहीं पर ना मैंने इसमें सौंफ भी डाली, हमने ना पूरे मसाले डाल दिए। यहाँ मैं अच्छे से चला दूँगी। आ, मतलब मसाले को जो मैंने मसाले डाले हैं ना इसमें पिसे हुए, अच्छे से अच्छे से मैं चला दूँगी। और चलाने के बाद ना इसे इसमें है ना जो मेरे धुले हुए करेले रखे थे ना, वो करेले मैं इसमें डाल दूँगी। और सभी करेले इसी तरीके से हम इसमें डाल देंगे। और इसे है ना अच्छे से, और मैंने हाथ से थोड़ा है ना पानी को निकाल करके, क्योंकि थोड़ा बहुत पानी हम जब निचोड़ते हैं, क्योंकि ये करेले मैंने जब भी वॉश किए थे, जब भी मैंने ये वॉश करे जब भी निचोड़ करके रखे थे। और दोबारा से जब मैंने कढ़ाई में ये डाले थे मसाले में, तब भी मैंने ऐसे निचोड़ करके अच्छे से तब मैंने दोबारा से फिर से डाले हुए थे। तो देखिए इस तरीके से हम अपने करेले रख देंगे, मसाले में डाल देंगे, चला देंगे। चलाने के बाद में हम थोड़ी देर है ना गैस को ना थोड़ा, क्योंकि मैंने गैस बहुत कम कर रखी थी, थोड़ा हल्की सी तेज़ करके फिर मैं इसे ढक के रख दूँगी। ढक के रखने के बाद में देखिए पाँच छः मिनट हम इसी तरीके से ढकने देंगे और ढकने के बाद में ना हमारे देखिए इस तरीके से हम दोबारा से करेलों को हम चला देंगे, जिससे कि जो हमारे जो करेले हैं ना, जो हमने पीस करे हैं ना, वो गल जाए। सिर्फ हमें ये देखना है, हमारा मसाला तो पूरा तैयार हो गया था और आम वगैरह प्याज हमारी सब हो गई थी। सिर्फ हमें इसमें ये देखना है कि हमारे करेले टूट रहे हैं कि नहीं टूट रहे हैं। तो चम्मच से, करछी से आप जिससे भी आप इसे तोड़ कर देख सकते हैं। और देखिए यही हमारे करेले बन करके तैयार हो गए हैं, क्योंकि हम मैंने है ना इसमें करछी से करेला एक आ, काट करके देखा था करछी से, तो हमारा करेला इसमें टूट गया था आसानी से, जैसे कि हमें खाने में आ, इसे तोड़ने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए हमारे करेले बन करके तैयार हो गए हैं, देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं ना, एकदम स्वादिष्ट लग रहे हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में करेले हमारे। और देखिए करेला हमारा गल गया, मैंने दोबारा से आ, कट करके देखा था, करछी से काट करके देखा है कि करेला गला है कि नहीं गला है। मैंने दो तीन करेले इसी तरीके से कट करके देखे हैं, हमारे करेले बन करके तैयार हो गए हैं। करेले की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना है।